सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है यह वीडियो नीमच के पास भादवा माता खाचरोद गोठळा वाली माता की हर साल के तरह इस साल राम नौमी पर की गई भविश्वानी का बताया जा रहा है जिसमें हर रोग बीमारी से छुटकारा पाने के उपाय बताया गया है जिसको लेकर धार के समीब ग्राम बगडी में भी महिलाओं में वीडियो देखकर अविवार को शीतला माता मंदिर पहुचकर विदिविदान से शीतला माता का पूजा नर्चन किया वायरेल वीडियो के अनुसार बगडी की महिलाओं ने तांबे के कलेश में नीम के पत्ते और जल भरकर शीतला माता मंदिर पहुची और पूजा अरजना कर माता कोट हंडी भी की गई साथ ही अपने घर के दर्वाजे और खिलकी में दीपक और अगरबत्ती लगाने के पश्चात किसानों ने अपने खेत खलियान और मवेशियों के उपर नीम के पत्तों से जल का छिलकाव किया वाइरल वीडियो के निस्वार की जा रही पूजा रईवार सुबा तलके से शुरू हुई जो दोपर तक चलती रही को मातेश्री उपाई बताया गयो है जो सोयम आपके अपनाई घर में से अपनाई घाओं में हाल हजूर सितला माता विराजमान है जिनके रही बार का दीन बादा तारीक सुबस साथ बजे का पेला हापड़ी धूपड़ी ने तांबा पितल का लोट्या में जल भरी ने मातेश्री सितला माता के ठंदी करनी है आदो नीर बचाईने लाणों बेना जो नीर बचाईने लाओगा वो नीर शितला माता को अपना धान धोर धाना पे बाल बच्चा पे खेत कुड़ा पे गाड़ी घोड़ा भान पे दुकान पे मकान पे जो नीर शितला माता को छिड़क रू है तो अगर बत्ती एक मिठा तेल को दीपर अपनी पानी की परेंडी कने साथ बजे बाद रखनों हैं घर में रिष्टदार में जाती समाज में अडोसी पडोसी में कोई भी भाल बच्चा पीडी तो माता जी वगरा लिख लिए सितला माता फुंचे टाइप तो उन भाल बच्चा के मा भादवा मता की जोत इंदोर विराज मान रहेगी बारा तारिक रही वार का दीन दीन में तीन बजे से नो बजे तक जोत में लिकाल लेको कारी रहेगो हवान पूझन कण्या भोझन को कारी करम रहेगो छाब।। उनमें अपनी आत्मा सर्दा से बनें अपनी देड़ी गरवाजा से आप दोदो अगरवत्ती मातेशिके बेट करेिशन को अपना अपना घर से बने तो हवन पुजल में ग्यम दी सको जो भी सर्दा से बने जो भी सत्ता आत्मा से बने तो दान धरम करी सको नहीं बने तो कोई बात नी जो विधी बताई है वा विधी सब बैबेल मिलीने एक दुसरा से एक दुसरा के कीन है जो सो में परचार की दो है एक दुसरा के कीन है मातेश्री सितला माता धितवार कादर थंडी करी शको और हाथ जोडी ने जे बोली शको अब भी गाहूं में बीमारियां डेंगू और कोरोना काल में आने वाली बीमारियों के कारण सर्वे करने के कारण हम लोगों को पता चला कि किती बीमारिया हो रही है तो हमारे सपने माता जी ने किसी ने आके किसी को बोला कि माता जी ठंडी करो कुछ भी तो होगा इसलिए सारी बगडी की और लेडिसों ने माता जी का कारीकरम इस्थल करके एकता सामोही तेवार मनाने के योजना के हिसाब से हमने माता जी ठंडी करी